हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल कक्षा में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप अच्छे होंगे और आप अपनी पढ़ाई भी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ पाँच हज़ार प्रश्नों की सीरीज़ का चौथा पार्ट। अगर आपको सभी पार्ट पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए हम चलेंगे अपने पहले प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न है, सिख गुरु तेज बहादुर को किसने मृत्युदंड दिलवाया? ऑप्शन दिए हुए हैं हुमायूं ने, शाहजहां ने, औरंगजेब ने या फिर बहादुर शाह ने। इसका सही उत्तर है औरंगजेब ने। अब हमारा अगला प्रश्न, किस पंचवर्षीय योजना की अवधि में भिलाई और दुर्गापुर के इस्पात कारखाने लगाए गए? प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ? इसका सही उत्तर है द्वितीय। हमारा अगला प्रश्न, कल्प योजना का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। इसका सही उत्तर है उत्तर प्रदेश। अब हमारा अगला प्रश्न, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस वर्ष की? 1861 में, अठारह सौ इक्यानबे में, अठारह सौ तिरानबे में या फिर अठारह सौ सत्तानबे में? इसका सही उत्तर है अठारह सौ सत्तानबे में। हमारा अगला प्रश्न, हितोपदेश के लेखक कौन है? ऑप्शन है बाणभट्ट, भवभूति, नारायण पंडित या फिर विष्णु शर्मा। इसका सही उत्तर है नारायण पंडित। भारत में सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा या फिर पंजाब। उत्तर टिक कर लीजिए। इसका सही उत्तर है उड़ीसा। अगला प्रश्न, जबलपुर किस नदी के किनारे बसा है? चंबल नदी, नर्मदा नदी, मूसी नदी या फिर गोमती नदी? इसका सही उत्तर है नर्मदा नदी। अब आपसे मेरा प्रश्न, लखनऊ किस नदी के किनारे बसा हुआ है? इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दे दें। रग्बी फुटबॉल के खेल में प्रत्येक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? ऑप्शन है बारह, पंद्रह, तेरह या फिर छः। इसका सही उत्तर है पंद्रह। रग्बी फुटबॉल में ही सबसे ज़्यादा खिलाड़ी खेलते हैं। अब हमारा अगला प्रश्न है, भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था?
उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ अठहत्तर में या फिर उन्नीस सौ सत्तासी में। इसका सही उत्तर है उन्नीस सौ बासठ में। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? ऑप्शन है चौबीस, अट्ठारह, उनतीस या सत्ताईस। इसका सही उत्तर है चौबीस। अब हमारा अगला प्रश्न, पीले फास्फोरस को रखा जाता है केरोसिन तेल में, जल में, पेट्रोल में या फिर हवा में? इसका सही उत्तर है जल में। किस मृदा का स्थानीय नाम रेगुड़ है? ऑप्शन है काली मृदा, जलोढ़ मृदा, लेटेराइट मृदा या फिर लाल मृदा। इसका सही उत्तर है काली मृदा। फल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? लखनऊ में, कानपुर में, शिमला में या फिर सबौर में? इसका सही उत्तर है सबौर में। हमारा अगला प्रश्न, फतेहपुर सीकरी की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? अकबर, शाहजहां, शेरशाह, जहांगीर। इसका सही उत्तर है अकबर। गणतंत्र होता है केवल एक लोकतांत्रिक राज्य, संसदीय पद्धति शासन वाला राज्य, राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। अपना उत्तर टिक करिए। इसका सही उत्तर है राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो। अब हमारा आखिरी प्रश्न, धान के प्रसिद्ध खैरा रोग का कारण है जीवाणु, फफूंदी, जस्ता की कमी। इसका सही उत्तर है जस्ता की कमी। इससे पहले मैंने तीन पार्ट पोस्ट कर दिए हैं, तो उसमें आपसे कुछ सवाल पूछे थे जिसका जवाब आप लोगों ने नहीं दिया है, तो मैं उसका उत्तर आपको बताए दे रही हूँ। पहला प्रश्न था कि मद्रास किस राज्य का पुराना नाम है? इसका सही उत्तर है तमिलनाडु। हमारा दूसरा प्रश्न था, इक्वाडोर की राजधानी क्या है? इसका सही उत्तर है क्यूटो। और हमारा तीसरा प्रश्न था, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? इसका सही उत्तर है 28 फरवरी। अभी भी मैंने कल जो प्रश्न पूछा था उसका उत्तर नहीं बताया है। अगर आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में उसका कमेंट उत्तर कर दें। तो अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।